नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams YouTube channel पर। साथियों, आज के इस वीडियो में अपन reet psychology unit number तीन का syllabus जो है उसको डिस्कस करने वाले हैं। यूनिट नंबर तीन में क्या-क्या टॉपिक पढ़ेंगे, किस प्रकार से उनमें क्या-क्या सब टॉपिक्स अपने को पढ़ने हैं, इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही आप कहाँ से इनको पढ़ सकते हो ताकि आपको फ़ायदा होगा, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इससे पहले बताना चाहूँगा कि यूनिट नंबर जो एक है और दो है वो कंप्लीट करवा चुके हैं और उनके वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। reet psychology नाम से प्लेलिस्ट बना रखी है, उसमें यूनिट नंबर एक और दो दोनों के वीडियोज़, अ, स-, समाहित किए हुए हैं। तो आप वहाँ पे जाकर के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के उन लिंक्स पर जाइएगा और लिंक पर जाने के बाद आपको वीडियोज़ के लिंक मिल जाएंगे, आप वीडियोज़ को देख सकते हो। ठीक है साथियों, तो आपको डेफिनेटली इससे फ़ायदा होगा। और शुरू कर लेते हैं दोस्तों आज का अपना वीडियो, और इसमें अपन बात करने वाले हैं रीट के लिए जो साइकोलॉजी आएगी, मनोविज्ञान जो आएगा, उसकी यूनिट नंबर तीन है, उसके बारे में बात करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो पहला जो अपना टॉपिक रहेगा, इसमें टोटल अपने को तीन ही टॉपिक पढ़ने हैं। यूनिट नंबर जो तीन है उसमें अपने को टोटल तीन टॉपिक पढ़ने हैं। पहला है व्यक्तित्व, दूसरा क्या है बुद्धि वाला, और तीसरा है व्यक्तिगत विभिन्नताएं। तो उनके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ व्यक्तित्व के बारे में। साथियों, सबसे पहले अपन देखें तो व्यक्तित्व में अपन पढ़ेंगे इसकी संकल्पना, यानी व्यक्तित्व के बारे में डिस्कस करेंगे। व्यक्तित्व शब्द यानी पर्सनालिटी शब्द किस शब्द से बना है, अपन सब लोग जानते हैं कि व्यक्तित्व जो पर्सोना शब्द से बना है। पर्सोना एक लैटिन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है मुखौटा, ठीक है। तो ये सारी बातें अपन इसमें डिस्कस करेंगे संकल्पना में। इसके बाद इसके प्रकार देखेंगे। अब प्रकार भी क्या है, देखिए साथियों, अपन जानते हैं व्यक्तित्व के प्रकारों में अपन क्या पढ़ते हैं कि जैसे हिपोक्रेटस का वर्गीकरण हो गया, शारीरिक दृष्टिकोण के अनुसार वर्गीकरण करेंगे। इसके अलावा काफ़ी सारे मनोवैज्ञानिक प्रकार से वर्गीकरण करेंगे व्यक्तित्व का। तो बहुत अलग-अलग अवधारणाएं हैं, उनके अनुसार पाश्चात्य दृष्टिकोण से वर्गीकरण करेंगे, अपने देसी दृष्टिकोण देखेंगे, तो सारे के सारे दृष्टिकोण अपन व्यक्तित्व के प्रकार में पढ़ेंगे। फिर व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं, इनको भी डिस्कस करेंगे। ये बिल्कुल सामान्य सी चीज़ें जैसे वंशानुक्रम है, वातावरण है, ये सारी चीज़ें व्यक्तित्व को प्रभावित करती हैं, लिंग है, आयु है, सारी बातों को अपन देखेंगे। ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है ये व्यक्तित्व को प्रभावित करने वाले कारक, आराम से हो जाएंगे। फिर है व्यक्तित्व का मापन, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें टी ए टी परीक्षण आप लोग जानते होंगे, पढ़ा भी होगा। जितने भी परीक्षण जिससे व्यक्तित्व का मापन किया जा सकता है उन परीक्षणों को अपन यहाँ डिस्कस करेंगे। इसके अलावा व्यक्तित्व से संबंधित जो सिद्धांत हैं, जैसे मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत है सिगमंड फ्रायड का, दार्शनिक दृष्टिकोण देखेंगे, समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण देखेंगे, तो ये सारी चीज़ें जो है डिस्कस अपन इसमें करेंगे, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों। जैसे व्यक्तित्व का ए टाइप व बी टाइप जो व्यक्तित्व का प्रकार है वो भी अपन देखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फ्रीडमैन फ्रीडमैन व रोजेनमैन के द्वारा ये दिया गया था, ठीक है, ए टाइप और बी टाइप वाला। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो अपने को पढ़नी है। आकारात्मक मॉडल है व्यक्तित्व के सिद्धांत में, तो वो भी अपन डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ें अपन देखने वाले हैं। काफ़ी बड़ा टॉपिक है व्यक्तित्व, और इसको अपन बढ़िया तरीके से शॉर्ट में कंप्लीट करेंगे। और यानी कि इतना मैटर मैं आपको पढ़ाऊंगा कि उससे बाहर आपको व्यक्तित्व में मेरे हिसाब से रीट में कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा। तो रीट के लेवल के हिसाब से आपको कहीं से कुछ भी पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, अगर आपने हमारे वीडियोज़ को देखा है तो। हम आपको प्रैक्टिस भी करवाते हैं और syllabus जब पूरा हो जाएगा तो उसके बाद आपके प्रैक्टिस सेट भी आपको करवाएंगे, ठीक है साथियों। तो ये व्यक्तित्व का अपना टॉपिक हो गया। दूसरी अपन बात करेंगे बुद्धि। बुद्धि जो साथियों टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। यहाँ से जो है हर एक बार आपको एक आधा प्रश्न देखने को मिल ही जाएगा। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम की दृष्टि से, तो उसी हिसाब से अपने को इसको पढ़ना पड़ेगा। यूनिट नंबर जो तीन है उसमें तीन ही अपने पास टॉपिक हैं और प्रत्येक यूनिट से अपन जानते हैं पाँच यूनिट है अपनी टोटल, और प्रत्येक यूनिट से छः नंबर का प्रश्न आएगा, यानी कि छः पंचो तीस, इस प्रकार से तीस नंबर का पूरा पेपर होगा। छः प्रश्न आएंगे, यानी तीन टॉपिक है तो दो दो प्रश्न प्रत्येक टॉपिक से आने की संभावना रहती है। और बुद्धि वाले टॉपिक से तो हंड्रेड परसेंट दो प्रश्न तो आएंगे आएंगे और एक आधा एक्स्ट्रा भी आ सकता है। तो बुद्धि वाला जो टॉपिक है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा ध्यान में इसको रख लीजिएगा आप लोग, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम की दृष्टि से। इसमें संकल्पना देखेंगे कि बुद्धि का सामान्य अर्थ क्या है। अपन सब लोग जानते हैं कि बुद्धि जो है वो विचार करने व समस्त मानसिक क्रियाओं का संगठित रूप होता है, उसी को अपन बुद्धि बोलते हैं। फिर बुद्धि की परिभाषाएं हैं, बुद्धि का विकास कैसे हुआ, बुद्धि शब्द कहाँ से है, क्या आया, सारी बातें अपन डिस्कस करेंगे। अमूर्त योग्यता, अमूर्त चिंतन क्या होता है, मूर्त चिंतन क्या होता है, सारी चीज़ें देखेंगे। परिभाषाएं भी देखेंगे बुद्धि की, बुद्धि के जो सिद्धांत जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है, बुद्धि के सिद्धांत और बुद्धि के प्रकार। यहाँ पे बुद्धि का प्रकार नहीं लिखा, यहाँ पे एक टॉपिक और ऐड कर लीजिएगा, बुद्धि के प्रकार। प्रकार भी साथियों अपने को पढ़ने बहुत इंपॉर्टेंट है वो भी। और बुद्धि के सिद्धांत तो अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है और शानदार ट्रिक्स के साथ इन सिद्धांतों को मैं आपको करवाऊंगा, कहीं कोई दिक्कत आपको इसमें नहीं आने दी जाएगी, ऐसा मेरा मानना है। और इसी प्रकार से मैं आपको पढ़ाऊंगा। जैसे द्विकारक सिद्धांत है, एक खंड सिद्धांत है, त्रिखंड सिद्धांत है, आपका बहुकारक सिद्धांत है, आपका काफ़ी सारे सिद्धांत हैं, समूह का सिद्धांत है, ठीक है, तो सारे के सारे सिद्धांत जो हैं वो सारे के सारे सिद्धांत आपको मैं करवाऊंगा। जैसे आपका मात्रा का सिद्धांत है, तरल और ठोस बुद्धि का सिद्धांत है, सारे के सारे सिद्धांत आपको करवाएंगे और विथ ट्रिक आपको ये सिद्धांत मैं करवाऊंगा ताकि आप यहीं के यहीं आपको सारे सिद्धांत याद हो जाएं, उसमें क्या है वो भी याद हो जाए। जो मैंने साथियों पढ़ा है, जो पढ़ करके मेरे नंबर आए साइकोलॉजी में, हालांकि तीस में से मेरे लगभग शायद चौबीस नंबर थे या तेईस नंबर थे, इस प्रकार इसी इतने ही नंबर थे। बट फिर भी साथियों दो हज़ार अठारह का आप पेपर देखना, उससे पहले मुझे ये नहीं पता था कि अप्लाइड क्वेश्चन भी आ सकते हैं रीट में, तो मैंने अप्लाइड क्वेश्चन के हिसाब से तैयारी जो है बहुत ही कम की थी। उसके बावजूद भी एक प्रश्न गलती से गलत हो गया, जो कि इनसाइट थ्योरी वाला इंग्लिश में मैंने नहीं पढ़ा था, वो बताया था मैंने आपको। तो आप आसानी से मेरे नोट्स को पढ़ करके भी जो है अगर दो हज़ार अठारह जितना भी टफ पेपर आता है तो आप आराम से पच्चीस छब्बीस नंबर बना सकते हो मेरे हिसाब से, ठीक है। तो और अगर पेपर सिंपल आता है तो पूरे प्रश्न आपको यहीं से मिलने की पूरी पूरी संभावना है, कहीं और बाहर आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। अप्लाइड क्वेश्चन भी इस बार मैं आपको थोड़ा सा ऐड करके पढ़ा रहा हूँ, जैसे कुछ टॉपिक्स हैं जो मैंने नहीं पढ़े थे वो ऐड करके मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, यानी अपडेट हमने उन नोट्स को किया है और अपडेट करना ज़रूरी भी होता है, ठीक है साथियों। तो चैनल से जुड़े रहिए, आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा, इस चीज़ की मैं गारंटी लेता हूँ, ठीक है। बुद्धि का मापन जो है आपका, बुद्धि लब्धि वगैरह क्या होती है, सारी बातें डिस्कस करेंगे। बुद्धि के मापन में बहुआयामी बुद्धि क्या है, ठीक है। तो सब बातें जो है वो बुद्धि वाले टॉपिक में अपन डिस्कस कर लेंगे। और इसके बाद जो अपन तीसरा जो टॉपिक पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे व्यक्तिगत विभिन्नताएं। व्यक्तिगत विभिन्नताएं जो है वो यूनिट नंबर तीन का अपना लास्ट टॉपिक रहेगा और उसमें उस व्यक्तिगत विभिन्नता का अर्थ, और अर्थ अपन सब लोग जानते हैं भाई, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अर्थ क्या हो जाएगा, कोई भी दो बालक समान नहीं होते, यही है बस व्यक्तिगत विभिन्नता। यानी कोई भी दो बच्चे, व्यक्ति या मनुष्य या पशु वो समान नहीं होते, अलग-अलग होते हैं, वही विभिन्नता है। इसके प्रकार भी देखेंगे। अब साथियों प्रमुख प्रकार, जैसे प्रकार जो विभिन्नताओं के प्रकार, व्यक्तिगत विभिन्नताओं के व्यक्तियों के प्रकार अपन अलग-अलग प्रकार से देख सकते हैं। जैसे प्रतिभाशाली बालक हो गया, मंदबुद्धि बालक हो गया, सृजनात्मक बालक हो गया, इन सब प्रकारों को भी अपन डिटेल से पढ़ने वाले हैं। और साथियों इनसे एक प्रश्न आपको देखने को मिल जाएगा। जितने भी जो ये व्यक्तिगत विभिन्नता के आधार पर जो बच्चों के प्रकार हैं, आपके प्रतिभाशाली है, सृजनात्मक बालक है, जड़ बुद्धि बालक है, है ना, आपका अपराधी प्रवृत्ति का बालक है, सबको डिस्कस करेंगे और इनमें से एक प्रश्न आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को प्रभावित करने वाले कारक हो जाए, या फिर जाति और धर्म पर आधारित जो है ये प्रतिबंध नहीं है, थोड़ा सा गलत लिखा गया है, आधारित भी व्यक्तिगत विभिन्नताओं को अपन पढ़ेंगे। तो ये सारी बातें जो हैं, ये दोनों के दोनों जो टॉपिक हैं, पॉइंट जो हैं, वो बिल्कुल इन्हीं लाइंस में भी क्लियर हो सकते हैं। भाई जाति, लिंग, भाषा, तत्व, पर्यावरण वगैरह सब व्यक्तिगत विभिन्नताओं को व्यक्ति को प्रभावित करती हैं, तो ये व्यक्तिगत विभिन्नताओं को भी प्रभावित करेगी। जाहिर सी बात है, अच्छा वातावरण मिलेगा तो बच्चा अच्छा पढ़ लिख सकता है, उसका विकास अच्छा होगा, और वातावरण ख़राब मिलेगा तो जाहिर सी बात है उसके विकास में भी समस्याएं आएंगी। जैसे गाली गलौज करते ना कर, अगर बच्चे के सामने अपन हर वक्त करते रहेंगे तो बच्चा भी वही सीखेगा। तो वही सारी चीज़ें हैं। जाति और धर्म का भी प्रभाव पड़ता है। जैसे हिंदू धर्म का बालक है तो जाहिर सी बात है वो मंदिर वगैरह में जाना ज़्यादा पसंद करेगा, और मुस्लिम धर्म का है तो मस्जिद वगैरह में जाना ज़्यादा पसंद करेगा, सिख धर्म का गुरुद्वारे में जाना ज़्यादा पसंद करेगा। तो ये सारी चीज़ें तो प्रभावित तो करता ही है धर्म, तो वो सारी बातें अपन इनको ऐसे ही देख सकते हैं। बाकी ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, व्यक्तिगत विभिन्नता का छोटा सा टॉपिक है, और यहाँ से एक आधा प्रश्न आपको देखने को इसमें मिल जाएगा और वो अपन डिस्कस कर लेंगे। ठीक है साथियों, तो ये है यूनिट नंबर तीन का पूरा मैटर जो अपने को पढ़ना है। इससे बाहर आपको कुछ भी नहीं पढ़ना। यूनिट नंबर तीन में तीन ही टॉपिक हैं, तीनों टॉपिक को, प्रत्येक टॉपिक को मैं आपको करवाऊंगा। जैसे सबसे पहले अपन व्यक्तित्व को स्टार्ट करेंगे, और व्यक्तित्व में सबसे पहली बात अपन करेंगे उसके संकल्पना की, प्रभावित करने वाले कारक वगैरह, विशेषताओं की, इसके दृष्टिकोणों की, और प्रत्येक वीडियो के लास्ट में महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी शामिल करूंगा। तो आप जो है, आपको अगर चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करना है ताकि हमारे वीडियोज़ के notification आपको मिले। बेल आइकॉन जैसे ही आप दबाओगे तो आपको ऑल notification ऐसे इस प्रकार से तीन चार ऑप्शन आते हैं, तो ऑल वाले पर आपको क्लिक करना ताकि हमारे सारे वीडियोज़ के notification आपको मिल जाएं। चूँकि मैं प्रत्येक सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार और शुक्रवार और शनिवार, यानी कि संडे को छोड़ करके प्रत्येक दिन सुबह सात बजे आपको हमारा साइकोलॉजी का वीडियो मिलता है। तो और कभी बीच में काम हो जाता है तो वीडियो अपलोड नहीं भी कर पाते हैं, लेकिन लगभग जो छः दिन मिलता है, सात संडे के दिन अपन ऑफ रखते हैं। तो वैसे तो आपको समय पता है, लेकिन फिर भी बेल आइकॉन आप प्रेस कर लोगे तो आपको notification मिल जाएगा। ठीक है साथियों, अब फिर भी अगर notification नहीं आता है तो उसके लिए भी आप डिस्क्रिप्शन में जाइएगा और हमारा टेलीग्राम का एक ग्रुप है, teligram group को आप ज्वाइन कीजिएगा। उस teligram group पे मैं वीडियो का लिंक डाल देता हूं ताकि जिसके पास लिंक नहीं पहुंचा वो भी वीडियो को देख सके। ठीक है साथियों, उम्मीद करता हूं आज की हमारी जानकारी आपको पसंद आई होगी।
और कल से अपन शुरू कर लेंगे यूनिट नंबर तीन और सबसे पहले बात करेंगे व्यक्तित्व की। और ठीक है साथियों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। दूसरी बात एक और अभी जो चल रही है कि क्या Reet 2021 में फरवरी में हो जाएगी। साथियों, ये जो अभी न्यूज़ चल रही है, इससे पहले ही मैंने, काफ़ी पहले मैंने बता दिया है कि फरवरी की संभावना बहुत ज़्यादा है रीट होने की। क्यों? क्योंकि टेट हो, रीट का पंद्रह वाला हो, अट्ठारह वाला हो, सारे के सारे कब हुए हैं? फरवरी में हुए हैं। अब फरवरी में भी जो प्रथम सप्ताह, द्वितीय सप्ताह, लगभग कोशिश रहती है प्रथम सप्ताह में हो जाए, लेकिन द्वितीय सप्ताह में अगर संडे जल्दी है तो द्वितीय सप्ताह में होता है। तो फरवरी में पाँच से लेके पंद्रह के बीच में कभी भी जो है एग्ज़ाम मेरे हिसाब से हो सकता है 2021 वाला रीट का एग्ज़ाम, और सरकार भी इसके संकेत दे रही है। तो फरवरी को मान करके आप चलिए और उसी हिसाब से तैयारी कीजिए और जी जान से जुड़ जाइए, आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा। दोस्तों, ये अक्टूबर का महीना चल रहा है, पिछली बार भी लगभग नवंबर या शायद दिसंबर में फॉर्म आए थे, सॉरी नवंबर में फॉर्म आए थे, और जैसे ही फॉर्म आए थे उसी हिसाब से मैंने तैयारी स्टार्ट की थी। मैंने भी सारा मैटर कवर किया और फिर 128 मार्क्स में लेकर के आया। तो आप लोग भी कर सकते हो और आप लोगों के साथ मैं जब तक एग्ज़ाम रीट किया तब तक आपके साथ ही हूँ। उसके बाद और भी जो एग्ज़ाम आएंगी उसमें भी मैं आपको तैयारी करवाऊँगा। लेकिन मैं ये सोचता हूँ कि जो बच्चा पढ़ेगा वो डेफिनेटली इसमें सेलेक्ट हो जाएगा। ठीक है साथियों, उम्मीद करता हूँ जानकारी दी हुई जानकारी पसंद आई होगी आपको, और मिलेंगे कल एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, राम राम।